प्रेंज मांवेशे के ओन्लाइन चैनल में आप लोगों का स्राइब आशा है आप लोग अच्छे से पढ़ रहे होंगे और घर पर ही होंगे तो बच्चों जीवन में कभी कभी बहुत परिशानी आती है उसका सामना करना ही जिन्दा दिली है और साथ में जो समयशाओं का सा जाते हुए जो अपनी पढ़ाई है उसे विचारी रहती है तो बच्चों आज हम लोग पड़ते हैं चैक्टर दीन कि बड़नों के सार्थक मेल कूद करते हैं एक या एक से अधिक भी हो सकता है बहुत बड़ में हो सकता है मैं एक अख्श्रा अगए तु एक अख्श्रा करा हो गया तो शब्रणों के शब्र बढ्णों के साथ करेंगों सब्दों का बढ्गी करण कीतनी प्रक thoroughfare कियाकं के था उतर पंक है कया कि एट्छा को पना लूज़ा टु जैसे तो निव्च्वा लोगों को सबसे पहले वैदिक संस्क्रेट फिर अपभ्रास उसके बाद भीन-बिन भासाओं का शब बना तो उत्पत्ति के अनुसार सब्द के चार बीद हैं तत्सम तत्भाव देशज और भी देशज़ तत्सम तत प्लस सम अर्थात उसके समाद उसकी समाद किसके समाद संस्कृत के समाद तत्सम बेश़द हैं जो संस्कृत से बीना अपना रूप को बदले उसी रूप में हिंदी में भी प्रियुप्ठ होते हैं उन्हें तत्सम शब्द कहता हैं जैसे घृत, पिता, अगनी, सुर्य, माता, इताले यह अपके यंदी में छलते हैं और संस्कृत जागता तद्भाव उससे बना हुआ किसी से बना हुआ संस्कृत से बना हुआ संस्कृत के बेशत जो थोड़ा सा अपना रूप बदलकर हंदी में पर्यूख के जाता है उन्हें तद्भाव शब्द कहते हैं जैसे घित से घी, सुरिय से सुरिय, त्रिल से घास, कंटर से काटा, मुक्ता से मोति अधे देशी या देशर्शब्द देश की बोल चाल की भासर में उत्पन हुए शब्दों को देशर्शब्द कहते हैं अर्थात ऐसे शब्द जिनकी उत्पत्ति संस्क्रित से नहीं हुए है, जिनकी उत्पत्ति का सुरूत संस्क्रित नहीं है, जो बोल चाल की भासर लोग जैसे बोलते हैं कभी कभी नेरी शब्दों का अविश्कार हो जाता है, तो जो छेत्री परभाव से आ करके बोल चाल की हाजा में प्रिक्थूने लगें उन्हें देशाज सब्द करते हैं तो बच्चों आज का आपको लोगों का हुम्बा कहीं है कि लर्ण लर्ण करना है मतलब अच्छे से लर्ण करना है तब तक बच्चों अपना ख्यार लिखें के लेंदेवाद करते हैं करते हैं